नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. आज हम लोग इस वीडियो में उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के बारे में बात करेंगे, जिसका उद्घाटन अभी हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर मंगलवार को भारतीय वायुसेना का एक जहाज़ उतरा, जो C one three zero J Hercules ने लैंडिंग की, जिसमें हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी थे। भारत के लोगों ने इतने बड़े जहाज़ को सड़क पर उतरते हुए इससे पहले कभी नहीं देखा था, और वो भी तब जब उसमें प्रधानमंत्री बैठे हों। इस लैंडिंग के बाद उनका काफिला समारोह स्थल पर पहुंचा, जहां लगभग 341 किलोमीटर लंबे इस एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया जाना था। इसका निर्माण कार्य अक्टूबर 2018 में U P E I D A यानी उत्तर प्रदेश एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण के द्वारा इसके भूमि अधिग्रहण के बाद मोदी जी के द्वारा शिलान्यास किया गया और अब 16 नवंबर 2021 को उद्घाटन किया गया और जनता को सौंप दिया गया। तो आप समझ सकते हैं इस सड़क की अहमियत के बारे में। तो जो ये U P E I D A है, उत्तर प्रदेश एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राज्य में एक्सप्रेसवे परियोजनाओं को विकसित करने के लिए बनाया गया एक इंडस्ट्री है। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई 341 किलोमीटर है और ये 6 लेन चौड़ी होगी, लेकिन आवश्यकता पड़ने पर इसे 8 लेन तक बढ़ाया जा सकता है। अब आप समझ सकते हैं कि इसकी चौड़ाई कितनी ज़्यादा है। अगर इसका स्टार्ट पॉइंट देखा जाए तो ये Lucknow में चांदसराय गांव से शुरू होगी और Ghazipur ज़िले के हलदरिया गांव पर जाके एंड होगी। इस एक्सप्रेसवे के कुल लागत लगभग बाईस हज़ार चार सौ चौरानवे करोड़ लगे हैं इसमें पैसे, और ये 9 ज़िलों को आपस में जोड़ेगी। इन 9 ज़िलों में Lucknow, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, मऊ और Ghazipur हैं। इसके 3 बड़े रोल हैं। पहला कि Purvanchal की पश्चिमी यूपी के साथ बेहतर कनेक्टिविटी। लगभग 303 किलोमीटर लंबे Lucknow-Agra Expressway ने पश्चिमी यूपी को पहले ही Lucknow से जोड़ रखा है, जिससे पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का विस्तार Ghazipur तक हो गया है। और इसमें Yamuna Expressway को भी जोड़ दिया जाए तो Noida से Ghazipur के लिए सीधी कनेक्टिविटी हो जाएगी, जिससे सफ़र और आसान और व्यापार भी दोनों फ़ायदेमंद होंगे और आसान हो जाएंगे। अगर बात करें इस एक्सप्रेसवे के दूसरे इम्पोर्टेंट रोल के बारे में तो ये युद्ध की स्थिति में भारतीय वायुसेना के लिए लड़ाकू विमानों की लैंडिंग की जा सकती है इस पर। इसी को दिखाने के लिए हमारे प्रधानमंत्री ने इतने हैवी एयरक्राफ्ट को इस दौरान इस पर उतारा, क्योंकि इस पर एक हवाई पट्टी का निर्माण किया गया है जो Line of Actual Control से सिर्फ 600 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ऐसे में अगर सीमा पर हथियारों और सैनिकों की ज़रूरत पड़ती है तो सेना के विमान इस एक्सप्रेसवे से उड़ान भर पाएंगे। ये हवाई पट्टी या एयर स्ट्रिप सुल्तानपुर में कुरेभार नामक स्थान पर है, इस एयर स्ट्रिप की कुल लंबाई तीन दशमलव दो किलोमीटर होगी। इस पर वायुसेना के लड़ाकू विमान और भारी कार्गो विमान जैसे हरकुलस सी ट्वेंटी फोर भी उतर सकते हैं और आपातकाल में उड़ान भर सकते हैं। और इस expressway को वाराणसी गोरखपुर राजमार्ग के साथ एक अलग लिंक सड़क के माध्यम से भी जोड़ा जाना है। भारत ने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर अपने ताकत का एहसास कराया। इस उद्घाटन के बाद जगुआर, मिराज 2000 और सुखोई जैसे fighter jets ने आसमान में फ्लाई पास्ट किया और इस expressway पर टच डाउन करके इसकी ताकत का एहसास भी दुनिया को करवा दिया है। और इस expressway पे कुल सात पुल, 114 छोटे पुल और 271 छोटे बड़े अंडरपास हैं। और ये expressway राष्ट्रीय सुरक्षा में अपनी अहम भूमिका निभाएगा। आने वाले समय में भारत सरकार ऐसे उनतीस expressway और हाईवेज बना रही है जो युद्ध की स्थिति में एयर स्ट्रिप का भी काम करेंगी। इसका तीसरा सबसे बड़ा रोल राजनीतिक है। आप जानते हैं कि ये expressway नौ ज़िलों को जोड़ता है, जहाँ पे विधानसभा की कुल पचपन सीटें हैं। इन नौ ज़िलों में अमेठी का ज़िला भी आता है, जिसे गांधी परिवार का गढ़ माना जाता है। हालांकि पिछली बार राहुल गांधी यहाँ से हार गए थे, यहाँ के लोकसभा चुनाव में भी हार गए थे। इसके अलावा इनमें आजमगढ़ और अंबेडकर नगर जैसे ज़िले भी आते हैं, जहाँ समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी का प्रभाव माना जाता है। उत्तर प्रदेश में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं, ऐसे में ये expressway इन सीटों को भी प्रभावित करेगा। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के उद्घाटन के समय मोदी जी, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल मौजूद थे। इसके बनने से जो पहले ग्रेटर Noida से Ghazipur आने में लगभग तेरह से चौदह घंटे का सफ़र लगता था, समय लगता था, वो घटकर सिर्फ नौ से दस घंटे का हो गया है। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश के आध्यात्मिक शहर अयोध्या की दूरी भी कम कर देगा। Purvanchal और पश्चिमी यूपी के ज़िलों से अयोध्या आना और भी आसान हो जाएगा। दरअसल जब आप expressway पर 80 किलोमीटर तक आएंगे तो अयोध्या का भी एक कट दिया गया है। यहाँ से अयोध्या 50 किलोमीटर की दूरी पर है। आपको पता ही होगा कि अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण कार्य चल रहा है, इसलिए सरकार अब कनेक्टिविटी पर ज़्यादा फोकस कर रही है ताकि टूरिज़्म बढ़ सके। इससे केवल यूपी के लोगों को ही फ़ायदा होगा ऐसा नहीं है। Ghazipur में जहां expressway ख़त्म हो रहा है वहां से बिहार बॉर्डर की दूरी सिर्फ 18 किलोमीटर, यानी बिहार के लोगों को भी इसका फ़ायदा मिलेगा। इस expressway को 100 साल के हिसाब से तैयार किया गया है। इसके डिज़ाइन में ख़ास बातों का भी ध्यान रखा गया है, सुरक्षा और समय की बचत का विशेष ख्याल रखा गया है और ये उत्तर प्रदेश का अब तक का सबसे बड़ा expressway है। और दावा किया गया है कि इसमें 300 किलोमीटर की यात्रा केवल साढ़े तीन घंटे में पूरी की जा सकेगी। इसमें आठ स्थानों पर फ्यूल पंप और चार स्थानों पर सीएनजी स्टेशन भी होंगे।
आठ जनसुविधा केंद्र और सार्वजनिक शौचालयों की भी व्यवस्था की गई है। और हर 500 मीटर पर रेन वाटर हार्वेस्टिंग पिट और इसमें लगभग साढ़े चार लाख पौधे लगाए जाएंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का कहना है कि इसके आसपास पांच इंडस्ट्रियल क्लस्टर भी बनाए जा रहे हैं, जिससे स्थानीय लोगों को रोजगार मिलेगा। और खाद्य उत्पादक, beverage, refined petroleum product, chemical, non metallic mineral products, electronic equipments, medical, dental equipments से संबंधित इंडस्ट्रीज लगाई जाएंगी। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर चलने वाले यात्रियों की सुरक्षा के लिए हर पैकेज पर एम्बुलेंस की सुविधा उपलब्ध रहेगी। साथ ही पुलिस चौकी की सुविधा भी मौजूद होगी और हेलीपैड का भी निर्माण किया जाएगा। इसके किनारों पर इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए रिचार्ज स्टेशन भी बनाए जाएंगे, जो भविष्य में काम आएंगे जब हमारे देश में इलेक्ट्रिक वाहनों की अधिकता होगी। और अंत में हमारे देश के सड़क परिवहन मंत्री nitin gadakari जी ने एक ट्वीट करके पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के लिए बधाई दी है और कहा है कि यह परियोजना उत्तर प्रदेश के आर्थिक और सामाजिक प्रगति के लिए महत्वपूर्ण साबित होगा और आने वाले वक्त में दुनिया में भारत की ताकत का प्रतीक बनेगा। तो ये थी वीडियो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.